हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे OPPO F11 Pro के स्क्रीन रिकॉर्डिंग के बारे में। आजकल मैंने देखा है कि भाई बहुत सारे लोग स्क्रीन रिकॉर्डिंग करना पसंद करते हैं। मैं खुद भी अभी स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ और स्क्रीन रिकॉर्डिंग के माध्यम से ही आप लोग को बताने वाला हूँ कि भाई आप लोग अपने OPPO F11 Pro में स्क्रीन रिकॉर्डिंग किस टाइप से करेंगे। सबसे अच्छी बात मुझे ये लगती है कि भाई कोई भी आप लोग को अलग से थर्ड पार्टी एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं करना पड़ता, आप लोग को सिंपली डिफ़ॉल्ट में ही सेटिंग यहाँ पे मिल जाती है कि भाई आप लोग यहाँ पे डायरेक्टली जो है स्क्रीन रिकॉर्ड यहाँ पे कर पाएंगे, ठीक है ना। तो बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्या करें, आप लोग यहाँ पे सेटिंग ओपन करना है, कॉन्वीनियंस उस पर क्लिक कर देना है। जी माफ़ करना <laughs> मैं थोड़ा बहुत गलती से इधर उधर चले जाता हूँ। आप लोग को सिंपली एडिशनल सेटिंग में क्लिक करना है और यहाँ पे आप लोग को ऑप्शन मिलेगा स्क्रीन रिकॉर्डिंग का, इस पर क्लिक करना है। ऊपर में आप लोगों को सेटअप मिल जाता है भाई किस टाइप से वर्क करता है। एक चीज़ मैं आप लोग को बताना भूल रहा था, अभी मैं आप लोगों को बताने ही वाला हूँ। भाई मैंने बहुत सारे स्क्रीन रिकॉर्डिंग पे वीडियोस अपलोड किया है हर एक मॉडल के ऊपर, बट मुझे लगता है कि भाई मैंने उसमें पूरी जानकारी यहाँ पे नहीं दिया है। बेसिकली क्या हुआ ना कि मैंने तो आप लोगों को बता दिया कि भाई ये साउंड का फीचर आ जाता है, साउंड देख सकते हैं आप लोग, साउंड है यहाँ पे, वीडियो का resolution, front camera, show touch इसका ऑप्शन मिल जाता है, बेसिक सा ही है, आप लोग को पता चल गया। बट बहुत से लोग का डाउट रहता था, मुझे देखने को आ रहा था कि भाई ये तो आपने बता दिया बट स्क्रीन रिकॉर्डिंग चालू कैसे होगा, स्क्रीन रिकॉर्डर चालू कैसे होगा। तो यही सबसे बड़ा डाउट था। मुझे लगा कि भाई आप लोग कर पाएंगे स्क्रीन रिकॉर्डर चालू, मुझे बस सेटिंग बताने का काम है तो मैंने बता देता था, बट स्क्रीन रिकॉर्ड नहीं कर पा रहे थे लोग। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, जैसे सेटिंग तो आ जाती है आप लोग की स्क्रीन रिकॉर्डिंग की, ठीक है ना, मैंने आप लोग को बता दिया। रिजोल्यूशन आप लोग इसका ten eighty P, four eighty P, seven twenty P तक देख सकते हैं। आप लोग इसका फ्रंट कैमरा ऑन कर सकते हैं, सो टच का ऑप्शन आप लोग वहाँ पे ऑन कर सकते हैं। अब आप लोग अगर इसको ऑन करना है तो आप लोग को करना क्या पड़ेगा, कॉन्वेंशियस उस पर क्लिक करना है, स्मार्ट साइड बार का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे स्मार्ट साइड बार आ जाता है, इस पर क्लिक करना है। अब यहीं पे आप लोग का ऑप्शन आएगा, देख सकते हैं यहाँ पे टॉगल आ चुका है स्मार्ट साइड बार का, इसको स्लाइड करेंगे। यहाँ पे आप लोग को फर्स्ट में ऑप्शन मिलता है स्क्रीनशॉट का, सेकंड ऑप्शन मिलता है स्क्रीन रिकॉर्डिंग का। तो समझ गए ना आप लोग, यहीं से आप लोग इस पर क्लिक करेंगे डायरेक्टली, तब आप लोग अपने फ़ोन में जो है स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन यहाँ पे कर पाएंगे। सो आज जो है मुझे ऐसा फीलिंग आ रहा है कि भाई आज मैंने एकदम से पूरी करेक्ट वीडियो बनाई है स्क्रीन रिकॉर्डिंग के ऊपर, क्योंकि मैं हर बार जो है सेटिंग के बारे में बताता था, बट लास्ट वाला टॉपिक जो था हमारा इस स्मार्ट साइड बार को ऑन करना पड़ता है, वो काफ़ी उसके बारे में मैंने आप लोगों को नहीं बताया था। बट आज की वीडियो में मैंने आप लोगों को पूरा यहाँ पे सेटअप बता दिया। स्मार्ट साइड बार की बात करेगा इस, तो जब भी आप लोग इस नया डिवाइस परचेस करेंगे या फिर जब भी अपडेट आता है तो ये ऑप्शन आप लोग के फ़ोन में बाय डिफ़ॉल्ट ऑन रहता है, आप लोग को मैनुअली ऑन नहीं करना पड़ता, इसलिए भी हो सकता है आप लोग स्क्रीन रिकॉर्डिंग के बारे में जान ही पाएंगे। उम्मीद करते हैं आप लोग को वीडियो पसंद आएगी। Jai Mata Di.